Hello friends, I am Rahul and welcome to the channel ECLE. Everybody can learn English. So स्वागत है आपका इस चैनल में। हर कोई अंग्रेजी सीख सकता है और मैं आपके बीच में लाया हूँ tips for speaking English, tips for spoken English for you. For मैंने चार पॉइंट लिखे हैं आपके लिए, तो जो मैं आज आपको टिप्स देने वाला हूँ spoken english कि आप अंग्रेजी को कैसे इम्प्रूव कर सकते हो, कैसे अंग्रेजी बोल सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में। उससे पहले मैं बता दूं कि आज आप लोगों को टू हैव वाले सेंटेंस बनाने मुझे सिखाने थे, लेकिन मैं आज नहीं बना पाया, आज मैं वीडियो नहीं बना पाया दिन में, और क्योंकि मुझे बहुत सारा काम था और जब मैं घर पर आया तो शाम हो चुकी थी। दैट्स, लेकिन मैंने सोचा कि कम से कम मैं एक टिप्स वीडियो आपके लिए बना दूं, क्योंकि जब रेगुलर क्लासेस रहती तो उस समय ध्यान नहीं रहता, लेकिन आज फ्री माइंड था तो मैंने सोचा आपके लिए एक टिप्स वाली वीडियो भी बना दें, ताकि आपको बीच-बीच में थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके, बीच-बीच में आपको आइडिया लग सके मुझे आप क्या करना है, आप क्या करना है, क्योंकि अक्सर हम भूल जाया करते हैं। So that's why we have choose that the आज हमें टिप्स देनी चाहिए, आज मुझे टिप्स देनी, देनी चाहिए आपके लिए। सो मैंने चूज़ किया है। तो spoken english के लिए uh, जो मैंने मेरी टिप्स है, जो मेरी खुद की है, तो मेरा फर्स्ट है daily sentence practice. Okay, so आप लोगों को डेली सेंटेंस की प्रैक्टिस करनी है। अब क्योंकि अगर आप सेंटेंस की डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपकी इंग्लिश इम्प्रूव होगा। आप लोगों ने कहावत सुनी होगी, बूंद बूंद से घड़ा भरता है या सागर भरता है, सागर बनता है। तो ऐसे ही इंग्लिश में अगर आप छोटी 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 सेंटेंस है, फ्रेज है या स्मॉल सेंटेंस है, उसकी जब हम प्रैक्टिस करेंगे, उसका हम अभ्यास करेंगे, तो हम पे भी बड़ी इंग्लिश आने लगेगी और हमें ट्रांसलेशन आने लगेगा। तो हमें ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस करनी है। कैसी करनी है? ओरल। ओरल हमें ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस करनी है ताकि आप हेजिटेट ना हो इंग्लिश बोलने में और आपको ट्रांसलेशन भी फटाक से आ सके। जो टाइम तुम्हें ट्रांसले आपको ट्रांसलेशन में दो से तीन सेकंड लगता था या फिर एक मिनट लग जाया करता था, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको ट्रांसलेशन फटाक से आपके माइंड में आने लगेगा। तो यह कैसे होगा? जब आप डेली सेंटेंस की प्रैक्टिस करोगे। अब मैं बता दूं आपको कौन सी सेंटेंस प्रैक्टिस करनी है। जैसे बोला, जैसे मैंने बोला हिंदी अंग्रेजी में, क्या वह ईमानदार है, इजी हॉनेस्ट, मैं अमीर नहीं हूँ, I am not rich, वह गरीब था, ही वॉज पुअर, तुम कहाँ थे, वेयर वर यू, मेरे पास फ़ोन नहीं है, I have not phone, दुकानदार ईमानदार होगा, शॉपकीपर विल बी हॉनेस्ट। इस प्रकार आ, मैंने स्मॉल बोले, इस प्रकार आप सेंटेंस बोल सकते हो और वो भी बिना कॉपी रखें।
आपको जितने भी सेंटेंस माइंड में आवे, जो भी आप मिक्सचर है, कुछ नहीं बोलना आपको, जितने भी सेंटेंस आए दिमाग में सिंगल सिंगल आपको सोच सोच कर, सोच सोच कर आपको बोलना है। और वह सोचने की जो सोचने की जो टाइमिंग है, जो सेंटेंस आने का टाइमिंग है, वो भी कम हो जाएगा, आपके ट्रांसलेशन टाइम भी आपको कम हो जाएगा और आप कॉन्फिडेंट फील करोगे। और मेरी एक टिप्स और है, इसमें ऐड कर देता हूँ कि अगर आप आईने के सामने in front of the mirror यदि आप प्रैक्टिस करोगे सेंटेंस की, तो आपको कॉन्फिडेंट बहुत अच्छे तरीके से बिल्डअप होगा, आपको बोलने में बिल्कुल भी हेजिटेशन नहीं होगा। सो, अगर आपको हेजिटेशन रिमूव करना है तो आप अभी से प्रैक्टिस कर, प्रैक्टिस करना शुरू कर दो मिरर के सामने। So mirror practice is the best practice I consider that. Okay, second है सेंटेंस मेकिंग। आपको सेंटेंस भी डेली बनाने हैं। मैंने स्पोकन के लिए तो सेंटेंस क्यों बनाने हैं? क्योंकि आपकी जो, जो वोकेब है वो भी इम्प्रूव हो सके और आपकी जो राइटिंग है और स्पीकिंग है दोनों आपकी इम्प्रूव होएगा, दोनों आपका बैलेंस रहेगा, क्योंकि दोनों का बैलेंस रहना जरूरी है। जब आप प्रैक्टिस करोगे, जब आप डेली सेंटेंस बनाओगे, तभी तो आपका कॉन्फिडेंट बिल्डअप होगा, तभी तो आपकी वोकेबुलरी डेली इम्प्रूव होगा। जैसा मैंने बोला कि वह बहुत, वह बहुत, अ, ख़राब था या वह बहुत उसकी स्थिति दयनीय थी, तो जब आप सेंटेंस को सोचोगे कि what is meaning of the दयनीय, या what is meaning of the compassion, या what is meaning of the Hindi meaning of the करुणा, हिंदी की, अ, करुणा की हिंदी मीनिंग क्या है, सॉरी अंग्रेजी मीनिंग क्या है, तो जब कब आएगा, जब आप डेली बेसिस पे आप इसकी सेंटेंस बनाओगे अपने मन से, तो ये कब आएगा, जब आप डेली करोगे, आपकी वोकेब भी इंप्रूव होगी, आप सेंटेंस को भूलोगे नहीं, आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। ओके, सो माय नेक्स्ट है जो थर्ड है, मैं मानता हूँ सबसे, अ, important thing is that question answer. आपको क्वेश्चन आंसर भी इसकी भी प्रैक्टिस करनी है आपको। पहले तो अभी स्टार्टिंग में क्वेश्चन आंसर कॉपी पर लिखना है, पहला क्वेश्चन उसका आंसर, फिर क्वेश्चन पर उसका आंसर मैं बताऊंगा आपको कैसे करना है। जैसे मैंने बोला कि वह कौन है, हु इज़ ही, मैंने सामने वाले मैंने आंसर दिया कि वह राहुल है, ही इज़ राहुल। तुम कहाँ हो, वेयर आर यू, मैं घर पर हूँ, I am at home. क्या दुकानदार घर पर नहीं है, is shopkeeper not at home. हाँ दुकानदार घर पर नहीं है, as shopkeeper is not at home. तो आप ऐसी एक, एक क्वेश्चन आंसर की हिंदी और अंग्रेजी में, हिंदी और अंग्रेजी में आपको आपकी अच्छी सी प्रैक्टिस करनी है, ताकि आप बहुत अच्छी तरीके से आपको क्वेश्चन आंसर भी आने लगे, क्वेश्चन आंसर आपको रिप्लाई करना भी आने लगेगा। ओके, और most important thing is consider that, यह मैंने स्टार बनाया है इस पर, तो यह तीनों का कंक्लूजन है।
तीनों का कंक्लूजन कैसा है कि रिकॉर्डिंग एंड लिसनिंग, आपको जो भी आपको एक्टिविटी कर रहा है उसकी आपको अच्छे से रिकॉर्डिंग करनी है। आपको मोबाइल रख लेना है, ऑडियो रिकॉर्ड करना, अगर वीडियो नहीं आती है आईने के सामने खड़े हो जाना और मोबाइल को फ्लाइट मोड में डालकर आपको रिकॉर्डिंग ऑन करना और आपकी पॉकेट में या कहीं भी आसपास रख देना, थोड़े पास ही रखना और आईने के सामने खड़े होकर आपको सेंटेंस की प्रैक्टिस करनी है। और जब आप प्रैक्टिस करोगे उसके बाद रिकॉर्डिंग तो हो रही है, उसके बाद आपकी कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद आपको सुनना भी है। लिसनिंग इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि जो तुम बोल रहे हो वो तुम्हारा क्या है, वो तुम्हारा जो तुम बोल रहे हैं, आप बोल रहे हो सॉरी, उसका तुम्हें पता चलेगा कि अगर मैं सामने वाले से बोलूँ तो वो उसको कैसा लगेगा। तो आप खुद पर भी इम्प्लीमेंट कर सकते हो कि मैं ऐसा बोल रहा हूँ, और आपकी जो भी एरर है, जो भी गलतियाँ हैं, आप इम्प्रूव कर सकते हो किसके थ्रू, लिसनिंग के थ्रू, ताकि आप अगर किसी से बात करें अंग्रेजी में तो आपको हेजिटेशन ना हो, क्योंकि तुम्हें विश्वास रहेगा कि मैं हंड्रेड परसेंट सही अंग्रेजी बोल रहा हूँ। क्योंकि स्टार्टिंग में यह सब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जब हम आगे पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे से इम्प्रूव समझ में आएगा इसकी इम्पोर्टेंस, सॉरी रिकॉर्डिंग की एंड लिसनिंग की। सो जब तक हम पढ़ रहे हैं, जो भी हम पढ़ते जा रहे हैं, कम से कम उतनी हम प्रैक्टिस कर सकें। अब छोटे लेवल से अगर हम स्टार्ट करेंगे, स्मॉल, अगर हम स्मॉल लेवल से अगर हम स्टार्ट करेंगे, छोटे लेवल से सेंटेंस बनाएंगे, छोटे लेवल से हम रिकॉर्डिंग करेंगे, तो हम बड़े लेवल पर अच्छी तरीके से अचीव कर सकते हैं। और विद इन द सिक्स मंथ आप अच्छे से अंग्रेजी बोलोगे, आपको अंग्रेजी आने लगेगी। सो, यह मेरी टिप्स थी। आपके वीडियो कैसे लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए हैं, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाला बटन दबा लें, और जितनी भी आ, मेरी प्रीवियस वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप प्रीवियस वीडियो भी देखिए, इंट्रोडक्शन क्लास भी देखिए और आगे वाली क्लास देखिए, ताकि आप जब अंग्रेजी सेंटेंस बनाना स्टार्ट करो तो आपको कॉन्फिडेंट रहे कि हाँ मैंने क्लास देखी है। और जब आप सेंटेंस बनाओगे तो आपको भी मज़ा आएगा, सेंटेंस बोलने में भी मज़ा आएगा। सो आपको यह क्लास कैसे लगी कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं। Thanks for watching.